नमस्कार, मैं पंडित नरेंदर रुपाधिया, लाइव हिंदुस्तान के जोद्शिय कारिकरम में आप सब का पहुत बहुत स्वामित दोती है। सबसे पहले, 20 सारी के ग्राहि स्थती जानते हैं। राहु मेथन राशी में, सिंध राशी के चंद्रमा हो चुके हैं। तुला राशी में मंगल और गुद्र का गोचर हैं। ब्रिशिक राशी में सुर्य और शुक्र का गोचर हैं। धनू राशी में ब्रहस्पत, शनी और गेतु गोचर में चलता हैं। राशी पर शुरू करनें। मेश राशी। भाराओं में बहके निर्वे नाले, लिखने पढ़ने में सबे बेतीत करें, प्रेम में तूतू में की इस्तिती आ सकती हूँ, स्वास्त ठीक ठाक है, विवसाई की इस्तिती भी अच्छी है, बिर्शम भर्षी, भूम भौनमान के खरदारी का योग बनेगा, मा के स्वास्त म भाईयों और मित्रों के सायोग से कारियों को कर डालेंगे आप, बस कारी की शुरुवात करिए, शुरुवात करने के लिए अच्छा समय, स्वास्त मध्यम है, प्रेम की इस्तिती इच्छी है, विवसाई की इस्तिती भी ठीक चाले है, करगज, जुबान थोड़ी अनियंत स्वास्त पहले से बहतर है, प्रेम पहले से बहतर है, और विवसाई की इस्तिती भी आपकी ठीक चले है, सिंग राशी, वो जस्वी ते जस्वी बने रहे है, नाइक नाइका की भात चमकते हुए निखाई पढ़ रहे है, प्रेम की इस्तिती बहुत अच्छी है, स्वास्त कि स्थिति सुधर गई है विसाई के स्थिति में चार चार लगते गई जा रहे हैं कर दो थोड़ा मन परिशान रहेगा है कि खर्च की अधिक्ता को लेकर के भी थोड़ा सा चिंतित रहेंगे स्वास्थ मध्यम प्रेम की इस्थिति एच्छी रोजगार तरक्की की तरफ तुला राशी थोड़ी इरिटिबिलिटी चेशिड़ापन बना रहेगा लेकिन आर्थिक इस्थिति मजबूत होती भी दिखाई पड़ा शुप समाचार की प्राप्ती होगी प्रेम की इस्थिति पहले से बहतर व्यवसाइक इस्थिति ठीक ठा कुल मिला के अच्छे चल रहे हैं रश्टिनसेटरक्ट र राजनितिक लाग मिलेगा ब्रिशाईक इस्थिति सुद्रिण हो मखा रशी चोट चपेट लग सकता है अचानक परिस्तिया प्रतिकूल हो सकती है स्वास्त पे ध्यान दें प्रेम की इस्तिती ठीक ठाक है विवसाई की इस्तिती भी ठीक है कुम्रशी रंगीन बने रहेंगे, जीवन साथी किससे समेपता मिलेगी, प्रेमी प्रेमी का की मुलागात संभावे, व्योधी परास्त होंगे, उडग्यान की प्राप्ती होगी, थोड़े डिस्टब जरूर रहेंगे लेकिन आगे ही पढ़ेंगे, प्रेम की स्तिती करीब-करीब ठीक ह आर्थिक स्थिती और व्योसाइक स्थिती अच्छी है आपकी, शारी जी के स्थिती में थोड़ा सा कुछ छोटी मोटी चीजों को लेकर के डिस्टब रहेंगे, बाकी सब्सक्राइब, नमस्तुए